आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है कार्यक्रम AAJKAL. विषय है आजादी का अमृत महोत्सव। आलेख अमित कुमार सेन, वाचन स्वर दीपा सिंह। भारत के प्रधानमंत्री श्री NARENDRAMODI ने कहा था, यह हमारा सौभाग्य है कि समय ने, देश ने इस अमृत महोत्सव को साकार करने की जिम्मेदारी हम सबको दी है। एक तरह से ये प्रयास है कि कैसे आजादी के 75 साल का ये आयोजन, आजादी का ये अमृत महोत्सव भारत के जन जन का, भारत के हर मन का पर्व बने। प्रधानमंत्री ने 12 मार्च 2021 को साबरमती आश्रम अहमदाबाद से दांडी मार्च को हरी झंडी दिखाकर आजादी के अमृत महोत्सव की शुरुआत की। ये समारोह स्वतंत्रता की हमारी पचहत्तरवीं वर्षगांठ से पचहत्तर सप्ताह पहले शुरू हुआ और 15 अगस्त 2023 को ठहर जाएगा, ताकि आजादी पर अपने प्राण न्यौछावर करने वाले महापुरुषों की यादों को सहेजा जा सके। आजादी का अमृत महोत्सव प्रगति और आत्मनिर्भर बनने की ओर बढ़ते भारत की आजादी का उत्सव है। आजादी के पचहत्तर साल और इसमें शामिल लोगों, संस्कृति तथा उपलब्धियों के गौरवशाली इतिहास को मनाने के लिए भारत सरकार की एक पहल है। ये महोत्सव भारत के लोगों को समर्पित है, जिन्होंने न केवल भारत की विकास यात्रा में अपना योगदान दिया, बल्कि वो आत्मनिर्भर भारत के संकल्प को मजबूत बना रहे हैं। उनके पास भारत को उन्नत बनाने का दृष्टिकोण है। उसे सक्षम करने की शक्ति के साथ क्षमता भी है, जो आत्मनिर्भर की भावना से प्रेरित है। आजादी का अमृत महोत्सव भारत की सांस्कृतिक एकता, देश के प्रति सम्मान और देश प्रेम का प्रतीक है। भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। इसे हम हिंदुस्तान यूं ही नहीं कहते, बल्कि इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ रंग, रूप, वेशभूषा भले ही हमारी अलग हो, लेकिन सभी जन एक हैं और जन जन से ही जनता तथा जनता से लोकतंत्र बनता है। भारत का लोकतंत्र दुनिया के लिए मिसाल है। भारत का इतिहास दुनिया की प्राचीन सभ्यताओं से भी प्राचीन है। यहाँ शौर्य की गाथाएं हैं। भारत ने इतिहास में कई मौसम, युद्ध और गुलामी से सामना किया है और हमारे देश से ही सबसे पहले संस्कृति और सभ्यता की शुरुआत हुई। भारत अंग्रेजों की गुलामी की जंजीर में करीब 200 साल से भी ज्यादा समय तक रहा। इसके बाद हमें आजादी मिली। 15 अगस्त उन्नीस ये वो सुनहरी तारीख थी जब भारत अंग्रेजी हुकूमत से आजाद हुआ। देश स्वावलंबी बना। महात्मा गांधी के बताए रास्ते पर चला और आगे बढ़ता ही गया। आज भारत दुनिया में अपनी अलग पहचान रखता है और इसका श्रेय उन सभी भारतीयों को जाता है जिन्होंने अपने छोटे बड़े योगदान से देश को आज इस मुकाम तक पहुंचाया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने 12 मार्च 2021 में अमृत महोत्सव की शुरुआत की थी। ये दिन इसलिए भी चुना गया क्योंकि इसी दिन राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के नमक सत्याग्रह के इक्यानवे साल पूरे हुए थे।
महात्मा गांधी और उनके साथियों ने नमक पर लगाए गए अंग्रेजी हुकूमत द्वारा लगान के विरोध में नमक सत्याग्रह की शुरुआत की थी। अंग्रेज उस समय भारतीयों से चाय, कपड़ा और नमक पर अधिक लगान वसूलते थे। महात्मा गांधी ने इसका विरोध किया और विरोध में यात्रा निकाली थी, जो कि साबरमती आश्रम से शुरू हुई थी। महात्मा गांधी जी ने 24 मार्च 1930 दांडी में समुद्र के किनारे नमक बनाकर अंग्रेजों के काले कानून को तोड़ा था। ये यात्रा 24 दिन चली थी, जिसमें 80 लोग शामिल थे। 390 किलोमीटर तक चली इस पदयात्रा में हजारों लोग जुड़ गए थे। भारत आज आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, क्योंकि आज की पीढ़ी नई है और ऐसे बहुत से लोग हैं जो आजादी पर मर मिटने वाले महापुरुषों की दास्तां से बेखबर हैं। यदि वो उनके बारे में जानते भी हैं तो बहुत कम। ऐसे में ये महोत्सव उन महापुरुषों द्वारा आजादी के संग्राम में बलिदान देने की शौर्य गाथा को दर्शाता है। सही मायने आजादी के अमृत महोत्सव में उन वीर सपूतों को याद करना है जिन्होंने अपना परिवार और अपना समस्त जीवन केवल देश को समर्पित कर दिया। आजादी का अमृत महोत्सव किसी विशेष जाति, धर्म या राज्य नहीं बल्कि संपूर्ण भारत के लिए है। ये राष्ट्रीय महोत्सव है। ये महोत्सव सभी सरकारी संस्थानों में धूमधाम से मनाया जा रहा है। रैलियां निकाली जाती हैं, राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है, स्कूलों में बच्चे सांस्कृतिक कार्यक्रमों में हिस्सा लेते हैं और बच्चों को आजादी के संघर्ष की कहानियां बताई जा रही हैं। आज भारत एक है, अखंड है और आगे बढ़ रहा है। अंग्रेज कहकर गए थे कि हमारे जाने के बाद तुम्हारा देश बिखर जाएगा, पर उन्होंने सोचा नहीं होगा कि भारत सबसे विशाल लोकतांत्रिक देश के रूप में निखर जाएगा। AAJKAL में इतना ही। नमस्कार।